Hello everyone, welcome back to the channel guys. इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं igntu के एकेडमिक कैलेंडर के ऊपर। जैसे कि आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होगे, एकेडमिक कैलेंडर जो है जारी कर दिया गया है दो हज़ार बाईस और तेईस के लिए। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं फोर्थ एंड जो सेवेंथ सेमेस्टर के स्टूडेंट हैं उनका जो अगला एकेडमिक शेड्यूल है यहाँ पे बता दिया गया है, आप लोग स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होगे। तो यहाँ पे इवेंट बताए गए हैं और ये कब से लेकर कब तक चलने वाले हैं यहाँ पे बता दिया गया है। ओके, तो जो भी स्टूडेंट फोर्थ सेम में थे वो अभी फिफ्थ सेम में एडमिशन लेंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे एडमिशन प्रोसेस जो है आप लोगों का चलने वाला है चार जुलाई से लेकर पंद्रह अगस्त तक। ओके, कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस की अगर हम बात करें फिफ्थ सेम और सेवेंथ सेम का, तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो क्लासेस जो है चार जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा। ओके, सो इसी प्रकार से आप लोगों का मिड सेम एग्जाम कब होगा आप लोग देख सकते हो। दिवाली हॉलीडे आप लोग देख सकते हो कितने दिन का हॉलीडे आप लोगों को दिया जाए। सेकेंड मिड सेम एग्जामिनेशन कब होगा, इसके बाद सबमिशन ऑफ इंटरनल मार्क्स, ये तो आप लोगों का नहीं है। और उसके बाद आप लोगों को जो है प्रिपरेटिव ब्रेक कितना दिया जाएगा एग्जाम से पहले, उसके बाद आप लोगों के एग्जाम कब होंगे यहाँ पे बता दिया गया है डेट। ओके, सो ये डेट जो है आप लोगों को ध्यान में रखना है। इसके बाद सेकेंड सेमेस्टर के लिए भी एकेडमिक कैलेंडर जो है जारी कर दिया गया है, तो ये आप लोग देख सकते हो। इसमें भी जो आप लोगों के एग्जाम होने हैं अभी फर्स्ट ईयर के लिए, यहाँ पे डेट आप लोग देख पा रहे हो अट्ठाईस जुलाई से लेकर आठ अगस्त तक जो आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। First semester admitted in two thousand twenty one twenty two यहाँ पे। इसके अलावा गाइस इसका जो कंप्लीट शेड्यूल है, जो आप लोगों का अभी जुलाई में एग्जाम होने वाला है उसका जो कंप्लीट शेड्यूल है वो जारी कर दिया गया है। अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखा है तो कल ही मैंने वीडियो अपलोड किया है, ये वाला वीडियो। इसमें मैंने कंप्लीट जो शेड्यूल है उसे एक्सप्लेन किया है, कैसे एग्जाम होगा, ऑनलाइन होगा, ऑफलाइन होगा, उसमें कंप्लीट डिटेल बताया गया है। तो आप लोग इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हो। इसका लिंक आप लोग जो है I card में भी देख सकते हो और इसका लिंक आप लोगों को इंड स्क्रीन पे भी मिल जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी आप लोग चेकआउट कर सकते हो। ओके, इसके बाद जो भी स्टूडेंट फर्स्ट ईयर में है, जो एग्जाम देने के बाद सेकेंड ईयर में जाएंगे, उनका जो एडमिशन प्रोसेस है वो कब से कब तक चलने वाला है, तो यहाँ पे आप लोग डेट देख पा रहे होगे। उसके बाद कमेंसमेंट ऑफ क्लासेस, फिर मिड, उसके बाद दिवाली हॉलीडे, फिर मिड सेमेस्टर एग्जामिनेशन, उसके बाद प्रिपरेटिव ब्रेक एंड एग्जाम्स कब होगा, यहाँ पे डेट मेंशन कर दिए गए हैं। तो ये आप लोगों को जो है ध्यान में रखना है, आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। इस पीडीएफ का लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप लोग वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद third, six and eight semester के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए भी यहाँ पे शेड्यूल जो है जारी कर दिया गया है, आप लोग देख पा रहे होगे। तो ये आप लोग देख लीजिएगा, डेट्स जो है मेंशन किए गए हैं यहाँ पे, आप लोग देख लीजिएगा। और जो भी स्टूडेंट अभी सी यू ई टी के थ्रू एडमिशन लेंगे उनके लिए ये नहीं है, उनके लिए बाद में अलग से एकेडमिक कैलेंडर जो है जारी किया जाएगा। सो I hope समझ में आ गया होगा आप लोगों को। और नीचे जो है old semester schedule for two thousand twenty one twenty two, मतलब ओल्ड जो एकेडमिक कैलेंडर है उसे भी यहाँ अटैच किया गया है, तो आप लोग देख सकते हो इसे भी। ओके, तो इसका लिंक मैंने आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, इस पीडीएफ का लिंक, तो आप लोग जो है डाउनलोड कर सकते हो इसे और अपने पास रख लीजिएगा। आप लोगों को पता रहेगा कि आप लोगों का एग्जाम्स कब होने वाला है और मिड सेम एग्जाम कब होने वाला है, हॉलीडे कितने दिन का रहने वाला है। ओके, सो इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी प्रकार का इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना है।